तो जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज के इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आपसे भी SSC GD 2024 एग्जाम की तैयारी कर रहे तो यकीन मानिए स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज हम लोग बात करने वाले इस क्लास के अंदर SSC GD के हिंदी प्रैक्टिस सेट के बारे में, जो कि आप सभी के यहाँ पर हिंदी के टॉप इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो कि आप सभी के आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट लिया गया है, तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है स्टूडेंट की क्लास को एंड तक आप सभी जरूर देखिएगा। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का पहला प्रश्न जो पूछा जा रहा है कि अब तक होना, अब तक होना मुहावरे का अर्थ क्या है। देखिए आप सभी के एग्जाम में स्टूडेंट जैसा कि मैं यहाँ पर प्रश्न का सेटअप किया गया एज it is वैसा ही प्रश्न आपसे के एग्जाम में देखने को मिलेगा, और जिसी टॉपिक से यहाँ पर प्रश्न करवाया जा रहा है वो सारे टॉपिक से आपसे के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो पहला प्रश्न आपसे का मुहावरे का लिया गया है कि अब तक होना मुहावरे का अर्थ क्या है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर, तो ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एन का ए का, यानी कि मरणासन्न होना, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते लोग नहीं बोलते कि यार अब तब हो रहा है एकदम पता नहीं क्या होगा, आ? ऐसी ही, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का दूसरा नंबर की दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, यानी कि कह रहा है कि एक शब्द बात किया जा रहा है, एक शब्द आप सभी को देना है जिसमें कोई संदेह न हो उसे क्या कहा जाता है। जिसमें कोई संदेह न हो उसे क्या कहते हैं। आपसे कि अगर इंग्लिश में बात किया जाए तो वन ऑफ सजेशन दिया गया, इसको पढ़कर के आपसे इसके इसके बनने के लिए एक शब्द दिया जाता है, तो जिसमें कोई संदेह न हो उससे हम लोग क्या कहेंगे, निसंदेह कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का <clears throat> तीसरा नंबर प्रश्न जो पूछा जा रहा है कि दिए गए वाक्य में काले खंड के प्रतिस्थापन करने के लिए सबसे उपयुक्त वाक्य का चयन करें, यदि इसमें प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो तो विकल्प को चूज कीजिए। यानी कि यहाँ पर स्टूडेंट आप सभी को दिया गया किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है आ, का चयन करें। देखिए यहाँ पर एक और ऑप्शन है, क्वेश्चन ज़्यादा बड़ा हो चुका है इसलिए ये दिखाई नहीं दे रहा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। ये प्रश्न आप सभी का कह रहा है कि आप लोग सबसे पहले इसको पढ़ना है एंड जो भी उसमें आप सभी को त्रुटि दिखाई दे रहा है उसको आप सभी को त्रुटि बताना, और जिसमें त्रुटि नहीं है तो किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं, आप सभी को ऑप्शन नंबर डी को चूज कर देना है। तो सबसे पहले इसको पढ़ लेते कि देखते किसमें चेंज करने की आवश्यकता है। तो कह रहे कि रावण वध के दिन अनेक लोग अनेक लोग ने रामलीला देखी, यानी कि रावण वध के दिन अनेक लोग ने रामलीला देखी। इसमें से कौन सा त्रुटिहीन है? देखिए कह रहा है कि अनेक लोगों ने रामलीला देखा, या अनेक लोगों ने रामलीला देखा, या अनेक लोगों ने रामलीला देखी, या किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अनेक लोगों ने रामलीला देखी। यहाँ पर क्या स्टूडेंट आपसी को इसको कर, आपको सही करना था, तो ऑप्शन नंबर सी आपसी के ऐसा होना चाहिए न कि लोग होना चाहिए, लोगों ने रामलीला देखी ये बात होना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का। यहाँ पर फोर नंबर प्रश्न है कि दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, यानी कि ऐसा भाग इसमें आपसे ज्ञात करना है जिसमें कि कोई त्रुटि दिया हो। करे कि किसी वस्तु का आयताकार निकालने के लिए उसकी लंबाई और चौड़ाई और मोटाई का आपस में गुणा कर देना चाहिए। यानी कि अब आप लोग ये बताइए कि क्या ये वाक्य शुद्ध है या वाक्य शुद्ध नहीं है। करे कि किसी वस्तु का आयतन निकालने के लिए उसमें सबसे उसकी उसकी लंबाई और चौड़ाई और मोटाई का आपस में गुणा कर देना चाहिए। तो क्या इसमें कुछ त्रुटि है? तो फोर में हो जाएगा जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए, उसकी लंबाई और चौड़ाई और मोटाई होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए। यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर कोमा नहीं दिया गया, इसलिए ये भाग क्या है, त्रुटि ही नहीं हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसा भी प्रश्न स्टूडेंट आपसे के एग्जाम में देखने को मिलेगा जो कि काफी इंपोर्टेंट हो जाता है, तो ध्यान से इस क्लास को अटेंड कीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या है। यहां पर स्टूडेंट आप सभी से पूछा जा रहा है कि उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या हो जाएगा, उपकर्ष, पतन, ह्रास या अपकर्ष हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अपकर्ष हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अंक भरना, अंक भरना मुहावरे का अर्थ क्या है। तो फटाफट आप लोग जवाब दीजिएगा कि अंक भरना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाता है। दिल पसीजना या बीते समय को याद करना या शाबाशी देना या स्नेह करना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का स्नेह करना, ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते स्टूडेंट आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है देखिए सेवन नंबर प्रश्न की काले मोटे शब्दों के लिए शुद्ध वर्तनीय ज्ञात करें, अपने पूर्व पूर्वजों के पद चिन्हों पर चलना हमारा कर्तव्य है। हमारा अपने पूर्वजों के पद चिन्हों पर चलना हमारा कर्तव्य है। इसमें से कौन सा शुद्ध वाक्य है? शुद्ध को इसमें चूज करना है कि इसमें से कौन सा शुद्ध हो जाएगा। तो सेवन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पद चिन्ह। तो ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का एट नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है, ध्यान से देखिएगा। करें कि रिक्त स्थान की पूर्ति करें, यानी कि स्टूडेंट यहाँ पर जो भी आप के रिक्त स्थान दिया है इसको फिल करना, इसको पढ़ करके करें कि अपनी प्रतिभा और परिश्रम से ही कोई व्यक्ति प्रगति के प्रगति के पर पहुंच सकता है। अब प्रगति के शिखर, शिविर, शिशिर या शिरीष, तो राइट आंसर हो जाएगा प्रगति के शिखर होता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का नाइन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि जो दूसरे का श्री सौभाग्य देखकर दुखी होता है उसे कहते हैं। यहां पर आपसे इसे पूछा जा रहा है कि जो दूसरे का श्री सौभाग्य देखकर दुखी होता है उसे क्या कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा नाइन का ऑप्शन नंबर सी यानी कि पर श्रीकांतर कहते, श्रीकातर। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का दस नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अल्पसंख्यक का विलोम शब्द क्या है। अल्पसंख्यक शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो दस का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर, आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि बहुसंख्यक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का ग्यारह नंबर है कि वैशाख नंदन किसका पर्यायवाची शब्द है। वैशाख नंदन निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची शब्द है? गणेश, कौवा, सुग्रीव या गद्दा। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी यानी कि सुग्रीव का हो जाएगा, सुग्रीव ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का बारह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में योग रूढ़ रूढ़ शब्द कौन सा है? तो बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि चक्रपाणि।
ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा चक्रपाणि, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का तेरह नंबर प्रश्न है कि दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है, यानी कि जो भी आप सभी को यहाँ पर वाक्य दिया गया है इसके से कौन से भाग है जिसमें त्रुटि दिखाई दे रहा है। कह रहे कि मुझे इस आदमी का पता मालूम नहीं है, मुझे इस आदमी का पता मालूम नहीं है, इसमें कौन सा ऐसा जो वाक्य है, इसमें कौन सा जो शब्द है वो त्रुटिहीन है, त्रुटि है जिसमें। तो तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इस आदमी। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का चौदह नंबर प्रश्न स्टूडेंट पूछा जा रहा है कि टस से मस नहीं होना, टस से मस नहीं होना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि जगह नहीं बदलना, यानी कि लोग बोलते हैं ना यार बहुत ये ढिट्ठी है, ये टसमस नहीं होता है, यानी कि अपना जगह कभी नहीं बदलता है, जो ठान लेता है और ठान लेता है, ठीक है ना। तो चौदह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का पंद्रह नंबर प्रश्न है कि भूंजी भाग भांग न होना मुहावरे का अर्थ क्या है। तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दरिद्र होना, दरिद्र ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भूंजी भात भी न भांग भी न होना, यानी कि मुहावरे का अर्थ है यानी कि दरिद्र होना। चलिए अगला प्रश्न जो आप सभी को एग्जाम में दिया जाता है, आप सभी के गद्यांश का रहता है एंड स्टूडेंट इसको पढ़ करके आप सभी को आंसर देना होता है। तो यहाँ पर आप सभी को गद्यांश दिया गया है, यहाँ पर देखिए इस गद्यांश को पढ़ करके एंड इसमें से यहाँ पर नीचे आप लोग देख पा रहे हैं कि इसमें से चूज करके ऑप्शन वहाँ पर आप सभी को टिक करना होता है। I think यहाँ पर हमसे एक मिस्टेक हुआ है, आप सभी को मैं बता दूं कि यहाँ पर आप सभी के देखिए, यहाँ पर आप सभी को मैं एक बता बात बता रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान से थोड़ा सा देखिएगा क्योंकि ये ना थोड़ा सा काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आप सभी के लिए। यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ, इसको आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान से देखने के प्रयास कीजिएगा क्योंकि यहाँ पर आप सभी के जो होना चाहिए, यहाँ पर अगर जब तक अगर हम लोग यहाँ पर ब्लैंक न करेंगे, यहाँ पर देखिए जो कि छिहत्तर क्वेश्चन नंबर यहाँ पर डाला गया, जो कि हमारे अंदर छिहत्तर क्वेश्चन कोई नहीं है, तो मैं इसको बदल दे रहा हूँ, ठीक है ना। आप लोग ध्यान से समझिएगा कि यहाँ पर क्या होना चाहिए, मैं इसको चेंज कर रहा हूँ एंड इसको चेंज करके यहाँ पर आप सभी को डालना क्या है, यहाँ पर ध्यान से आप लोग समझिएगा। आप सभी को भी जैसा मैं लिखने वाला हूँ वैसा ही आप सभी को क्वेश्चन एग्जाम में देगा। यहाँ पर आप सभी को सोलह फिल करना है, यहाँ पर आप सभी को सत्रह डाल देना है और यहाँ पर आप सभी को अठारह डाल देना है और यहाँ पर उन्नीस और यहाँ पर आप सभी को बीस डालना है। यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिएगा कि मैंने यहाँ पर क्या क्या किया है। आप सभी को सबसे पहले यहाँ पर सोलह करना, मैं एक बार और इससे फिर से लिख दे रहा हूँ, एक बार यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ठीक है ना। यहाँ पर ध्यान समझिए, यहाँ पर आप सभी का सोलह हो गया, मैं फिर से इसको लिख रहा हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर ध्यान से समझिए, देखिए यहाँ पर आप सभी का अठारह, यहाँ पर सत्रह और यहाँ पर अठारह, यहाँ पर सोलह, सत्रह, अठारह और उन्नीस को फिल करना है, जिसके लिए आप सभी को ऑप्शन भी दिया गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर ध्यान समझिएगा, पहले इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को लगाएंगे। कह रहा है कि अपने जिन बातों से भय लगता है उससे बचते हैं, हो सकता है भया भयावह लगने वाली परिस्थिति के सामने खड़े हो जाने में ही बुद्धिमानी होती है। वास्तव में इस बात की पूरी आ, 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 बात की भी पूरी आ, है कि स्थिति उतनी भी आ, मुश्किल न हो जितनी आप उसे आ, मान बैठे थे, या फिर आ, संभव है कि स्थिति सम, सचमुच ही हो तब अपने यह तो आ, पता चल जाएगा कि उसमें आ, उससे कैसा है। यहाँ पर देखिए अब आप को फिल कर करना, मान के चलते सोलह में क्या आपसे को फिल करना है, तो यहाँ पर ध्यान समझिएगा आपसे क्या क्या दिया गया, परिणाम, प्रमाण, परिणाम और प्रमाण दिया है। यानी कि यहाँ पर आपसे को क्या फिल करना था, तो राइट आंसर हो जाए सोलह का ऑप्शन नंबर सी यानी कि परिणाम। अब यहाँ पर देखिए आप लोग परिमाण ऑप्शन नंबर सी ले लिए और जैसे यहाँ पर आपसे परिणाम को बैठाएंगे आपसे के ऑप्शन निकल कर आ जाएगा। देखिए मैं इसको थोड़ा सा एक बार आपसे मैं समझाने का बस प्रयास करूँ, यहाँ पर समझिएगा। कह रहा है कि अपने जिन बातों से भय लगता है उसके बचते बचते परिणाम हो सकता है, उससे बचते परिणाम हो सकता है। अब देखिए सत्रह नंबर में क्या फिल करना हम लोग को यहाँ पर ध्यान से समझिएगा कि सत्रह नंबर में क्या फिल करेंगे, तो सत्रह नंबर में आपसी को फिल करना आपसी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि डटकर सामना करना चाहिए। उसके बाद जो अगला आपसी का अठारह नंबर यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, अठारह में आपसी को फिल करना है संभावना, संभावना कैसी थी। उसके बाद बात करते हैं आपसी को उन्नीस में जो फिल करना ऑप्शन नंबर यानी कि जटिल हो जाएगा। एंड अगला में आपसी को फिल करना ट्वेंटी में आप सभी का, अब ट्वेंटी में फिल क्या करना है स्टूडेंट, आप सभी को सबसे पहले गद्यांश को पढ़ करके अच्छे तरीके से आप सभी को आंसर देना है कि ट्वेंटी का राइट आंसर आप सभी का क्या हो जाएगा। तो आज की क्लास को यहीं तक एंड करते हैं स्टूडेंट। आप सभी क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपसे क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.